तो हेलो माय राइडर फैमिली दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इंडियन टू व्हीलर मार्केट में यामा के पास एक भी 125 सीसी की कोई भी बाइक अवेलेबल नहीं है, जो कि टीवीएस की राइडर और हीरो की एक्सट्रीम 125 आर को टक्कर दे सके। तो ऐसे में इसी कमी को पूरा करने के लिए यामा कंपनी अब बहुत ही जल्द इंडिया में अपनी एफ़ जेड को लॉन्च करने के लिए जा रही है, जो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार, बहुत ही ज़्यादा तगड़े लुक के साथ इंडिया में आने वाली है। और बाइक में आपको इन दोनों ही बाइक से बहुत ही ज़्यादा बेटर लुक देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ये बाइक इंडिया में कब तक लॉन्च होने वाली है, बाइक का जो प्राइस है वो आपको इंडिया में कितना देखने के लिए मिलेगा, सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों, बहुत सारे लोग यह एक्सेप्ट कर रहे थे कि Yamaha company Indian two wheeler market में अपनी एक्सएसआर 125 को या अपनी एमटी 125 को इंडिया में लॉन्च करने वाली है, लेकिन fz 125 के जो चांसेस है वो इंडिया में सबसे ज़्यादा हाई है, क्योंकि यामा के पास इंडिया में ऑलरेडी fz 150 अवेलेबल है, जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी कर रही है। तो ऐसे में यामा कंपनी इंडिया में अपनी fz 125 को ही लॉन्च करने वाली है, जो कि बहुत ही ज़्यादा शानदार लुक के साथ इंडिया में आने वाली है। अगर हम बाइक के ओवरऑल लुक के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो हेलोजन में देखने के लिए मिलेंगे और बाइक के रेयर में एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिलेगा और बाइक में डिजिटल मीटर कंसोल भी देखने के लिए मिलने वाला है। अगर हम बाइक के ब्रेकिंग के बारे में बात करें तो बाइक में सिंगल डिस्क ब्रेक के साथ सिंगल चैनल एबीएस का फीचर देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में 124.9 सीसी का oil cool four stroke three valve engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी पावर को प्रोड्यूस करने वाला है और बाइक में five speed transmission gearbox setup भी देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बाइक के सस्पेंशन सेटअप के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोर्क और बाइक के रेयर में मोनोशॉक सस्पेंशन का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम बाइक के फीचर्स के बारे में बात करें तो बाइक में Bluetooth connectivity, turn by turn navigation, USB charging port और side stand cut off sensor जैसे काफ़ी सारे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी फीचर देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा बाइक में आपको काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल स्टेप अप सीट भी देखने के लिए मिलेगी। बाइक के रेयर में काफ़ी वाइड टायर आपको देखने के लिए मिलेगा और टायर पर टायर हगर भी देखने के लिए मिलेगा, जो बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा इनहेंस करने वाला है। और बाइक में काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर टैंक का डिज़ाइन भी आपको देखने के लिए मिलेगा। तो फाइनली अगर हम बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में आपको एक लाख के प्राइस पॉइंट पर इंडिया में अवेलेबल हो जाएगी। अगर हम बाइक के लॉन्च डेट के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में अगस्त के महीने में लॉन्च हो सकती है। तो दोस्तों इस बाइक को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, ये बाइक आपको कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज की इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye, take care.